कोई जानता भी है कि चावल का एक दाना तैयार होने में कितना समय लगता है? नहीं जानता, 120 दिन, 120 दिन तक जब एक किसान का पसीना उस धान के खेत की मिट्टी में बून बून मिलता है, तब जाकर अन्न पैदा होता है और ये भी बता दू, कि हमारे देश में खाना बरबाद नहीं किया जाता अगर वही देश किसानों को बरबाद होता देखता रहे, तो फिर हम किस के पस जाएंगे? खाना खिलाने वाले से कहा जाता है, अन्न दाता सुखी भवतू ये अन्न दाता है कौन? खाना पकाने वाला या परुसने वाला नहीं है, अन्न उगाने वाला है और ये खेती जैसा उपाहार इश्वर ने हमें दिया है सेल्फोन के बिना हम जिन्दा रह सकते हैं, टीवी और एसी के बिना भी हम लोग जिन्दा रह सकते हैं जो टीवी और एसी बनाते हैं वो करोड़ों पती हैं लेकिन अन उगाने वाला वो गरीब किसान इतनी खड़ी महनत और धूप में पसीना बहाने के बाद दिन दिन बर दिन भरीब होता जारा है फैक्टरीज लगाना गलत नहीं है बिल्कुल सही है लेकिन खेतों को बरबात करके फैक्टरीज लगाना गलत है इस देश में कितनी ही बंजर जमीने हैं कितनी ही पत्रीले जमीने हैं क्यों क्योंकि वहाँ पर पानी नहीं है इसलिए खेती करने में इतनी परेशानी उठानी जरा सोचकर जवाब दीजे कि किसान पानी लेने कहा जाएगा। भगवान ने अन्न दाता कहलाता है वही मंदिरों के सामने भीक मांगता फिर रहा है बादों पर मत जाईए जमीन पर आ जाईए एक कॉर्परेट पे काम करने वाला हजारों करोन का उधार लेकर विदेश बाग गया और वहां बैठकर विदेशी शराप पी रहा है सिर्फ पा उन्हें खत्ब करती जा रही है पर ये दिखाई नहीं देता केंट फैक्टरिस की बात कर रहा है हम सारे हल्दी फूड्स में मिलाउट करके ये उसे बरबात करते जा रहे हैं अंडे को शैंपू में गाजर को क्रीम में सोया को साबुन में दो रुपए का अंडा दस रुप जैसे घरीब बच्चे घरीब बुड़े विबारी से मर रहे हैं दर नौकरी कैसी भी हो हमारी पहतरी के लिए होनी चाहिए लेकिन हम उन फैक्ट्रियों के गुलाम बनकर अपनी जिंदगिया खराब कर रहे हैं याद रखे खेती भी एक उत्योग है और किसान उत्योगी है अगर हमारे गाउं की समस्ताओं को आप लोगों ने नजर अंदास किया तो एक नए एक दिन हर गाउं हमारे गाउं जैसा ही बन जाएगा समझ चाहिए आप लोग अगर ये मीडिया कोशिश करें, तो ये दुनिया हिला के रखते हैं, वो ताकत है आप में अब लोगों के दर्द को आपको बताने के लिए आपको परिशान किया, उसके लिए माफी चाहिए अगर आपको लगे कि ये सही है, तो हमें नयाय दिलाने के लिए हम सब की मदद कीजे